लोगों ने पूछा है कि एपक्सेल इंडिया से बाई कैसे करें तो आप यहाँ पे देखेंगे बहुत सारा प्रोडॉक्ट्स हैं जो कि आपका फोन फोटोग्राफी के लिए यूज होता है DSLR के लिए lense नहीं मिलता है यहाँ पे उपर में आपका देख सकते हैं बहुत सारा lenses का category दिया गया है तो आपको जो भी type का lens करेदना है उस category में आप click करके उस type का lens ले सकते हैं अभी देख लिए यहाँ पे यह जो lens है out of stock है तो यहां पे आप buy नहीं कर सकते अभी, तो आपको wait करना पड़ेगा जब इसका stock आएगा, अगर आपको जानना होगा कब इसका stock आएगा, तो आप यहां पे नीचे में contact option है, यहां पे contact करके आप जान सकते हैं कि आपका यह stock कब आएगा, ठीक है, या फिर आप WhatsApp भी कर सकते ह इस नमबर पे, ठीक है, यह stock में है, इसलिए आपका buy now वाला button दिखा रहा है, जो stock में नहीं होगा, उसमें buy now वाला button नहीं दिखाएगा, ठीक है, तो buy now वाला button नहीं दिखाएगा, लेकिन यहां पे अपना email ID डाल देजे, और notify me क्लिक कर लेजे, जब भी यह stock में आएगा आपको email आ जाएगा, ठीक है, तो अभी लोगों को पुछना था कि, अभी case on delivery में मैं कैसे book करूँगा, कोई भी lunch, तो अभी मैं क्लिक करूँगा, buy now में, यहां पे अपना email ID डाल देजे, चेक आउट कीजे, तो चेक आउट करने के बाद, आपको यहां पे option आ जाएगा, address डालने के लिए, ठीक है, तो अभी next continue कर देना है, यह address हो जाने के बाद, यहां पे आपको दो option मिलेगा, एक prepaid मिलेगा, एक COD मिलेगा, ठीक है, तो एपेक्सल इंडिया में क्या होता है, अगर आपका 500 रुपे से कम का purchase करते हैं, तो COD option आता नहीं है, अगर 500 के उपर select कर सकते, तो अभी हमारा आगया next page, तो question delivery यहां पे आपका select हो गया, तो इसके बाद आपको यहां पे लिखा है, how to successfully place COD order, read carefully लिखा हुआ है, ठीक है, अभी लिखा हुआ है, click place order button below on this page, then place the COD order, ठीक है, अभी बोला है कि यह वाला page में नीचे जाके place order कर देना है, ओके, so अपका order place हो गया, तो अभी आपको क्या करना है, after COD order is placed, अभी हमारा COD order place हो गया, तो यह COD order place होने के बाद, please pay 199 रूपीज, ठीक है, तो आपको यहां पे link में click करना है, और फिर आपको 199 रूपीज पे करना है, ठीक है, तो आपको link में click करने के बाद, इस type का window एक इस window में आप कुछ भी लिख दीजी, यहां पर और यहां पर लिखे 199, उसके बाद करना है, pay भी मैंने next किया, और आप अपना UPI payment भी कर सकते हैं, या फिर more payment option में जाके net banking यह सब में भी payment कर सकते, payment हो जाएगा, यहां पर payment successful दिखाएगा, उसके बाद आपको क्या करना है, यहां पर एक screenshot लेना है, और screenshot लेके आपको तो इस email ID में आपको send कर देना है, अपना completed वाला payment complete screenshot, यहां पर payment successful दिखाना चाहिए, आपका काम हो गया, COD order place हो गया, email आएगा, जिसमें status होगा, processing, ठीक है, तो यह email आने के लिए थोड़ा सा time लगता है, कभी 1 गंटा, कभी 5-6 गंटा लगता है, तो उसके लिए wait कीजिए, कोई टंसल लेने का जरूरत नहीं, ठीक है, आपका email send हो गया, मतलब यहां पर आपका काम खतम हो, और कुछ doubt है, तो नीचे comment कीजिए, thank you for watching, bye bye, see you in the next video.